क्या हाल चार है दोस्तों कैसे हो आप सब आज शौमी लवर्स के लिए मेरे पास एक बहुत ही अच्छी ख़बर है जैसा कि शौमी अपनी न्यू सीरीज के साथ आने वाला है शौमी 14 एंड शौमी 14 प्रो फिलाल अभी यह स्मार्टफोन इंडिया में रिलीज नहीं हुए है बट गलोबल मार्केट में यह स्मार्टफोन लॉंच हो चुके हैं वहीं यह पहले ऐसे स्मार्टफोन होने वाले हैं जिनमें स्नैप ड्रेगन 8 Gen 3 का प्रोसेसर मिल ले वाला है वहीं बात करें अगर इंडिया में तो आईट्यू ने अनौंस किया है कि उनका जो आईक्यू 12 होगा वो जल्दी ही इंडिया में रिलीज होगा विस स्नैप ड्रेगन 8 Gen 3 तो अब देखते हैं कौन सा ब्रेंड पहले अपन तो वीडियो को करते हैं जल्दी से स्टार्ट लेट गेट स्टार्टिड तो कुछ इस तरह का बड़ा सा बॉक्स देखने के लिए मिलता है बॉक्स को ओपन करने पर यहां पर मिलता है सिम एजेक्टर तोल इसी के साथ में एक रभराइज फोन केस कवर मिलता है एंड कुछ दोक्यमेंटेक्शर से मिलते हैं साती में अगर इन बॉक्स बात करें तो 120 वाट का फास्ट चार्जर देखने के लिए मिलता है जो कि अच्छी बात है कि सिल मैनुफेक्टर जो हैं इन बॉक्स चार्जर दे रहे हैं और जहां वही कुछ ब्रेंट्स हैं जो इकोवेस्ट के नाम पर चार्जर ही नहीं देते हैं इसी के साथ टाइप A to टाइप C का चार्जिंग केवल मिलता है सो ओवराल फोन बॉक्स के अंदर में यही सब चीज़े मिलती है देखने के लिए Let's talk about the design so सबसे पहले इसमें आपको मिलता है dual speaker setup एक speaker आपको phone के top पर मिलता है एक speaker मिलता है bottom side में वहीं साथ ही में type C port, mic and SIM tray slot मिलता है जो की dual SIM को support करता है तो आप एक ही साथ में दो SIMS को use कर सकते है बट SD card slot नहीं मिलता है so memory का increase करने को option या पर नहीं है right side में power key plus volume lockers button देखने के लिए मिलते है and back side में मिलता है glass cover देखने के लिए and वहीं एक बड़ा सा camera module so बढ़ते हैं आगे specification की तरफ so Xiaomi 14 Pro series में देखने के लिए मिलता है HyperOS software जहां Xiaomi 13 series तक में MIUI software देखने के लिए मिलता था so Xiaomi 14 Pro में 6.7 inches की 2K 12 bit LTPO OLED display देखने के लिए मिलती है with a 120 Hz refresh rate and it also comes with a peak brightness of 3000 nits जो की बहुत जादा है अगर compare करें iPhone के साथ में तो iPhone 15 में 2000 nits की peak brightness मिलती थी बात करते हैं cameras की तो triple camera setup with Leica lens के साथ देखने के लिए मिलता है इसमें 50 megapixel का primary camera sensor है with optical image stabilizer secondary camera है 50 megapixel का telephoto camera with 3.2x optical zoom इसमें भी OIS देखने के लिए मिलता है and third camera है 50 megapixel का ultra wide camera here are some samples अगर overall बात करें camera performance की तो यहाँ पर काफी सारे modes देखने के लिए मिलते हैं जैसे pro mode, movie mode so यहाँ पर आप जब भी camera focus को increase करते हैं तो आप यहाँ पर camera movements को clearly देख सकते हैं वहीं इसमें rear camera से आप 8K 30fps तक shoot कर सकते हैं with a 70x zoom and इसे के साथ अगर बात करें front camera की तो front camera जो 32 megapixel का sensor है and इसके साथ में आप 4K 60fps तक shoot कर सकते हैं let's move to the processor तो इसमें आपको मिलता है Snapdragon 8 Gen 3 का chipset with 12 और 16 GB LPDDR 5X RAM with a UFS 4.0 storage के लिए यहाँ पर 256 GB plus 512 GB वाले variants मिलते हैं साथ ही में 1TB का भी एक variants मिलता है अगर बात करें overall N22 benchmark के result की तो 1.92 million इसका result निकलता है वही Snapdragon 8 Gen 2 की अगर result की बात करें तो 1.6 million आता है so overall performance जो है वह यहां पर अच्छी मिलने वाली है और बात करें अगर इसकी colors and variants की so यहां पर 3 colors देखने के लिए मिलते हैं green, white and black और इसी के साथ में titanium color का भी option देखने के लिए मिलता है so यह था overall Xiaomi 14 Pro के बारे में हाला कि देखते हैं इंडिया में यह कब launch होगा में सब तक के लिए take care, bye bye